The next question is for the class intervals one is to four, ये हमारे पास जो है रेंज है, ठीक है, जिसे हम कहते हैं class interval which is represented by H, ठीक है, और दूसरी हमारे पास है सिक्स से लेके टेन तक, ये हमारे पास है क्लास इंटरवल, ठीक है। क्वेश्चन है real lower class boundary for the interval of six. अब इससे जो छोटी है इसके बाद और इससे पहले, तो लोएस्ट कौन सी हो सकती है, द लोअर कौन सी हो सकती है, तो ना वो यहाँ पे ऐड होनी चाहिए ना वो यहाँ पे ऐड होनी चाहिए, तो हमारे पास हो सकती है वो फाइव पॉइंट फाइव। सो आंसर क्या आएगा हमारे पास, फाइव पॉइंट फाइव। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है frequency of the class interval one से लेके फिफ्टीन तक आपको दिया गया है कि इसकी जो क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी है वो वन से लेके फिफ्टीन तक है फॉर द गिवन डेटा। अब डेटा आपको जो है आप इसके अंदर कितनी फ्रीक्वेंसी, आप इतनी कितनी क्लास इंटरवल्स बना सकते हो, मेरे ख्याल से तीन से चार बना सकते हो क्योंकि डेटा वन से लेके फिफ्टीन तक है। लेकिन आपसे पूछा गया है कि इसमें आपकी जो इसकी क्लास इंटरवल है वो कितनी है, इसकी हाइट कितनी है, यानी विड्थ कितनी है, ठीक है। हम विड्थ की बात करते हैं, class interval shows height width, ठीक है, यानी ये इसकी जो लेंथ है, हाइट है, विड्थ है, वो कितनी है। तो जाहिर सी बात है हम देखेंगे डेटा में हमारे पास इलेवन से लेके फिफ्टीन तक कितनी वैल्यूज गिवन है, तो इलेवन, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, ये सारी वैल्यूज जो है किसके बीच में आ रही है, इलेवन से लेके फिफ्टीन के बीच में। तो कितनी आ रही है, one two three four, so the right answer is four.